Good morning, students. तसाओं हमने डि ब्रागली model पड़ा था, जो की डिय ब्रागली की मानेता पराधा रही था. डिब्रागली ने माना कि जैसे विकिरण या प्रकाश की धोरी प्रकरती होती है, तरंग के साथ कण्या प्रकरती होती है, उसने का कणों की भी दोरी प्रक्रती हो सकती है, कण के साथ तरंग प्रक्रती भी हो सकती है और उसको सिद करने के लिए उसने एक D-Brogli समिकरण भी दिया था जिसमें की किसी गूमते वे कण का तरंग दैदरियर लैमडा H upon P और H upon Mb के पराबर होता है किसी गूमते वे कण का तरंग दैदरियर इसको ग्याद करने के लिए उसने इसको सिद भी किया D-Brogli समिकरण को कि कैसे ग्याद करेंगे इसके लिए उसने कहा कि अगर electron और कोई कण V-Volt से तरित होता है तो उसकी गत्य जूर्जा half Mb square E upon V sorry half Mb square is equal to E into V होगी E उसका charge है और V उसका volt है जिससे वो तरित हो रहा है upon 300 क्योंकि 1 Esu 300 volts के बराबर होता है इस समिकरण से और हमें समिकरण लिख सकते हैं V square is equal to 2 into EV upon M upon into 300 cancel हो जाएगा तो यह कम यह बराब होगा V square is equal to EV upon M into 150 और V is equal to under root EV upon M into 150 इस समिकरण में D property समिकरण है उसमें V का मान velocity वेक का मान रखने पर lambda H upon MV होगा lambda is equal to H upon M under root M into 150 upon under root E into V और इस M को अगर हम अंदर ले लेते हैं तो H under root M into 150 upon under root EVM square M से M cancel हो गया तो lambda is equal to H into under root 150 upon under root EVM इस समिकरण में Planck स्तिरांग electron का चार और electron का द्रवमान सबके महान रखने पर यह होगा lambda is equal to 1.6026 into 10 raise power minus 27 under root 150 upon under root 9.101 into 10 raise power minus 28 into 4.8 into 10 raise power minus 10 into V volt जिस से वो त्वरित किया जा सकता है यह आता है lambda is equal to 12.26 into 10 raise power minus 8 upon under root volt centimeter अगर electron को 100 V से त्वरित करें तो जो इसके तरंग दैदेरे का महान है जो इसका डी ब्रॉगली तरंग दैदेरे कहलाता है वो 1.226 into 10 raise power minus 8 centimeter या 1.226 M strong के बरावर होगा यह X-ray के तरंग दैदेरे के समान होता है उसी कोटी का होता है अधा हम कह सकते हैं कि अगर electron 100 V से तरित हो तो उसके साथ जुड़ी भी तरंगे X-ray के तरंगों के समान होती है हो सकती है इसको आगे फिर से डेविशन और जर्मर के एक्स्पेरेंट वारा भी सिद्क आजा सकता है इसको हम आगे के लेक्शरन पढ़ेंगे थैंक यू